प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं 801 जो आपका एग्जाम हुआ है balyavastha avm baal vikas, इसका कोड ए जो है सब्जेक्ट आपका, इसके कोड ए के सॉल्यूशन की हम बात करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपके सॉल्यूशंस को और बेहतरीन तरीके से समझते हैं आपके सॉल्यूशंस के राइट आंसर्स क्या-क्या होंगे। सबसे पहले आपको बता दूं, 70 में से केवल आपको 40% नंबर लाने थे, अगर पास होना है आपको तो 40% आपको एक्स्ट्रा लाना पड़ेगा, यानी कि 70 में से 40% मार्क्स चाहिए। इसका मार्क्स जो होगा वो 28 नंबर होगा, यानी कि आपको 28 नंबर अगर प्राप्त हो जाते हैं इस पूरे 70 में से तो आप पास हैं, ठीक है। पास होने के लिए कितना नंबर चाहिए? पास होने के लिए आपको मात्र 28 नंबर चाहिए, 40% चाहिए, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपने इस कोड ए के सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हुए और देखते हैं क्या क्या इसके आंसर्स रहने वाले हैं। पहला जो प्रश्न है आपका एमसीक्यू है, ठीक है। तो शैशवावस्था की आयु मानी जाती है। मैंने आपको एक रिवीजन वीडियो बनाया था, वन शॉट वीडियो, उसमें पहला ही आपको pdf में पहला ही जो क्वेश्चन था उसी में बताया था कि शैशवावस्था की आयु कौन से वर्ष में क्या मानी जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा जन्म से 5 वर्ष जो है शैशवावस्था की आयु को माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। पैरों से संबंधित गायात्मक विकास जो है वो क्या, तो पैरों से संबंधित गायात्मक विकासों में सब कुछ जो पैर से कर रहा है वो सारी चीजें आ जाती है, जैसे कि दौड़ना है, कूदना है और सीढ़ी चढ़ना है, तीनों चीजें क्या आ रही हैं, पैरों से संबंधित हैं। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया पूर्व भाषाई संप्रेषण क्या है। पूर्व भाषाई यानी कि जब बच्चा बोलना नहीं जानता उससे पूर्व जो है वो संप्रेषण कैसे करता है, तो शिशु जो है बड़बड़ाना शुरू कर देता है और शिशु जो है अपने हाव भाव से जो है बातें करना प्रारंभ करता है, यानी कि ए और बी दोनों ही जो है पूर्व भाषाई संप्रेषण है। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है सामाजिक परिवर्तन का कारक है। सामाजिक परिवर्तन का जो कारक है इनमें से कोई भी नहीं होगा, धर्म भी नहीं होता है सामाजिक परिवर्तन के लिए, शिक्षा भी नहीं होता और समाज भी नहीं होता। इन तीनों का जो है सामाजिक परिवर्तन से कोई लेना देना नहीं है, इसका कोई कारक इसमें नहीं है। तो इनमें से कोई नहीं, जो डी ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा आपका। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। बाल अधिकारों के हनन को रोकने के लिए विभाग है। तो बाल अधिकारों का जो हनन है वो यानी कि उनके जो भी बाल अधिकार है उनसे छीना ना जाए उनके अधिकारों को, तो उनको रोकने के लिए महिला एवं विकास विभाग भी है, ठीक है, साथ ही साथ श्रम कल्याण विभाग भी है और समाज कल्याण विभाग भी, यानी कि उपरोक्त सभी जो है इसका ऑप्शन सही हो जाएगा। तीनों संस्थाएं जो है बाल अधिकारों को हनन से रोकने के लिए हैं और यह अपना अपना काम करती रहती हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपके सॉल्यूशंस हो गए जिसमें 5 अंक आप यहां से प्राप्त कर चुके हैं अगर आपने इन आंसर्स को दिए हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। इंग्लिश में जो बच्चे अपने एग्जाम्स के क्वेश्चंस देके आए हैं वो भी अपने आंसर्स को इसी तरह से मैच कर लेंगे। जो हमने यहाँ पे ऑप्शन टिक कराए हैं आपको, ये ऑप्शन जो है इंग्लिश मीडियम के लिए भी सेम ही रहेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर आप देख लेना ऑप्शन कौन कौन से मैंने बताए हैं पांचों क्वेश्चन के। आगे जो क्वेश्चन है।
सही जोड़ी बनाइए, तो सही जोड़ी में ए और बी से आपको कॉलम से मैच करना था। अगर मैं सबसे पहले बात करूं एकीकरण का सिद्धांत, तो एकीकरण के सिद्धांत की बात कर रहे हैं हम, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका आंसर, सही सही, तो ये हो जाएगा आपका विकास के सिद्धांत, यानी एकीकरण का सिद्धांत जो है वो क्या है, विकास का सिद्धांत है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका विकास का सिद्धांत से एकीकरण का सिद्धांत जो है मैच हो जाएगा। तो इसको अगर मैं चाहूँ तो इस तरह से आप यहाँ पे इस तरह से कर लीजिए, ठीक है, ये बेस्ट रहेगा। अब जो है नेक्स्ट पूछा गया है बाल विकास का क्षेत्र। तो बाल विकास का क्षेत्र का मतलब क्या हो गया, बाल विकास का क्षेत्र का मतलब हो गया विशिष्ट बालकों का अध्ययन करना। भाई विशिष्ट बालकों का अध्ययन करेंगे तो बाल विकास का क्षेत्र जैसे बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पे विशिष्ट बालकों का अध्ययन करना जो है बाल विकास के क्षेत्र में आ जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है, इसे पूछा गया चित्र बनाना। तो चित्र बनाना कौन से कौशल में आता है, तो ये सूक्ष्म गति कौशल में आता है। यहाँ पे सूक्ष्म गति कौशल जो है इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम इसको मैच कर देंगे। अगला जो है ध्वनि संकेत। तो ध्वनि संकेत क्या होता है, तो ध्वनि में तो भैया केवल ध्वनि आती है, आवाज तो आती नहीं है, मतलब शब्द का प्रयोग तो होता नहीं है, आवाज तो आती है लेकिन उसमें शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे बिल्कुल सही समझ लिया आपने, ध्वनि संकेत का जो है मैच कर लेंगे अशाब्दिक संप्रेषण से। अशब्दों यानी कि शब्द इसमें प्रयोग नहीं किए जाते, तो अशाब्दिक संप्रेषण के लिए है जो हम ध्वनि संकेतों का प्रयोग करते हैं। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है रक्त रक्तहीनता, जिसको हम एनीमिया बोलते हैं। तो एनीमिया जो है किसकी कमी से होता है, तो लोह तत्व की कमी से एनीमिया और रोग हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप इसको इस तरह से मैच कर देंगे। तो ये हो गया आपके सारे मैचिंग के आंसर। तो ये आपने मैचिंग कर दिए, तो यहाँ से भी आपको कितने अंक प्राप्त हो रहे हैं, पांच अंक जो है प्राप्त हो रहे हैं। अगला जो क्वेश्चन उसकी बात करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, कल्पना शक्ति में तीव्रता लाने वाली अवस्था का नाम लिखिए। कल्पना शक्ति में तीव्रता लाने वाली अवस्था का नाम आपसे पूछा गया है, बस और कुछ तो आपको बताना नहीं है इसमें। तो आंसर क्या हो जाएगा भैया, वो है हमारी शैशवावस्था, ठीक है। तो शैशवावस्था जो इसका आंसर हो जाएगा, तो हम लिख देंगे इसका आंसर जो है शैशवावस्था, शैशवावस्था, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। आप सारे क्वेश्चंस तो आपने मैच कर लिए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे शैशवावस्था हो गया। इसके बाद जो है नेक्स्ट, इसमें हाथों से संबंधित गायात्मक विकास का एक उदाहरण दीजिए। हाथों से संबंधित गायात्मक विकास भैया कौन से हो सकते हैं, तो हाथों से संबंधित गायात्मक विकास में आपका गिलास पकड़ना, ठीक है, क्या होता है, गिलास पकड़ना हो जाएगा इसमें, गिलास पकड़ता है बच्चा, गिलास पकड़ना हो जाएगा, या चम्मच पकड़ना, चम्मच पकड़ना, ठीक है, गिलास पकड़ना या चम्मच पकड़ना, या फिर आपका और क्या हो सकता है, और हो सकता है आपका भोजन करना, अपने हाथों से जो है वो उठा करके मुंह में डालने की कोशिश करता है, तो भोजन करना, ठीक है, भोजन करना, ये भी क्या है आपका हाथों से संबंधित गायात्मक विकास है। मतलब उस बच्चे का हाथों से संबंधित जो क्रियाएं हैं वो जो है इसमें आ जाती है। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं तो गेंद फेंकना या कोई भी चीज़ वस्तु को उठा करके फेंकना, तो हम गेंद का जो है एग्जाम्पल दे सकते हैं कि भाई गेंद को फेंकता है। तो ये सारे के सारे क्या है, हाथों से संबंधित गायात्मक विकास के उदाहरण है। यहाँ पूछा गया स्थूल गति कौशल का नाम लिखिए। स्थूल गति कौशल का नाम आपको बताना है, ध्यान रखना है आपसे जो जो चीजें पूछा जाएगा उसी को सही तरीके से आपको लिखना है बस आपको। तो स्थूल गति कौशल में जो है क्या क्या आ जाता है, तो इसमें जो है रेंगना, दौड़ना और कूदना शामिल हो जाता है। इसमें क्या हो जाता है, इसमें कौन कौन से कौशल, रेंगना आ जाता है, ठीक है ना, रेंगना और कूदना, उसके अलावा जो है आपका दौड़ना, रेंगना, कूदना, दौड़ना, ठीक है, पैरों टांगों का जो है इसमें इस्तेमाल करने लगते हैं बच्चे स्थूल गति कौशल में, ठीक है। ये जो है आपके छः से बारह महीने के आयु में जो है बच्चे जो है रेंगने, खड़े होकर चलने में जो है सक्षम हो पाते हैं। छः से कितने वर्ष तक के, तो छः से बारह वर्ष तक के बच्चे। समाजीकरण की कोई एक परिभाषा लिखिए। तो समाजीकरण की परिभाषा क्या है, तो वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से मनुष्य समाज के विभिन्न व्यवहार, रीति रिवाज, गतिविधियां आदि सीखता है, उसी को हम जो है समाजीकरण कहते हैं। तो ये परिभाषा आप मेरी वजह से, मेरे हिसाब से भी लिख सकते हैं या आप किसी मनोवैज्ञानिक की भी परिभाषा इसमें लिख सकते हैं। अगला जो है कैल्शियम की कमी से होने वाले रोग का नाम बताइए। तो कैल्शियम की कमी से जो है आपका क्या होता है, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। क्या होता है, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। इसको हम लिखते हैं ऑस्टियोपोरोसिस, ठीक है, ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ और क्या हो जाता है, आपकी लंबाई संबंधी बीमारी हो जाती है, हाइट रिलेटेड प्रॉब्लम जो है देखने को मिलता है, लंबाई संबंधी बीमारी होती है, ठीक है। उसके अलावा क्या हो सकता है, तो इसके अलावा जो है आपकी और बीमारी जो होगी, जो रोग होगा वो कौन सा होगा, हृदय रोग होगा, हृदय रोग हो जाता है इससे, ठीक है, हृदय रोग हो जाएगा। और हृदय रोग के अलावा और क्या हो जाएगा आपका, इसमें जो है आपके ब्लड प्रेशर संबंधी रोग हो जाते हैं, ब्लड प्रेशर, ठीक है, तो ब्लड प्रेशर जो है संबंधित रोग हो जाते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो है यहाँ पे भी आप ये क्वेश्चंस कर लेते हैं तो यहाँ से आपको पाँच अंक प्राप्त हो जाते हैं।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए, बौद्धिक रूप से भिन्न बालकों के प्रकार लिखिए। बौद्धिक रूप से भिन्न बालक के कौन कौन से प्रकार बता सकते हैं भाई? तो इसमें हम तीन तो आराम से छोटे छोटे प्रकार बता सकते हैं। एक तो प्रतिभा प्रतिभा भावन प्रतिभावान जो है बालक आ जाते हैं इसमें। बौद्धिक रूप से क्या प्रतिभावान, जिनके आईक्यू लेवल कितना 140 से ऊपर हो जाता है। सृजनात्मक बालक भी आते हैं इसी में, ठीक है। और उसके अलावा क्या लिख देंगे, मानसिक मंद बुद्धि बालक भी आते हैं, बौद्धिक रूप से भिन्न हो जाते हैं भाई, उनकी बुद्धि कम है, जो स्तर हो जाता है कम, ठीक है ना। और उसके अलावा जो है मूर्ख मूर्ख या महामूर्ख बालक जो है वो भी आ जाते हैं। तो इसमें आप ये तीन चार तरह के पांच तरह के लिख सकते थे, आपको दो नंबर आसानी से मिल जाते। सूक्ष्म गति कौशल से क्या आशय है? तो भैया सूक्ष्म गति कौशल का मतलब ये हो गया कि इसमें जो बालक है अपने हाथों को, कलाइयों को, उंगलियों को, पैरों को जो है उठाना, मोड़ना और जीभ को अच्छी तरह से हिलाना जो है ना, इन सभी गतियों को जो है इसमें शामिल किया जाता है। तो ये क्या हो जाए, सूक्ष्म गति कौशल में ये शामिल होते हैं। हकलाना क्या है भैया? तो हकलाना की बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है कि जो है ये एक क्या है, वाक शब्द विकार है, यानी कि बोलने का विकार है, ठीक है, जिसमें क्या होता है सामान्य रूप से जो आप भाषा बोलना चाहते हैं उसका प्रवाह नहीं कर पाते हैं। अगर हम इसको डेफिनेशन वाइज लिखें तो मानव जो है वाक शक्ति में एक प्रकार की जो है वाक बाधा होती है, जिसमें क्या होता है मानव या बालक जो है वो बोलना चाहते हुए भी शब्दों की ध्वनिया को जो है दोहराता है, ढंग से नहीं बोल पाता है, किसी किसी शब्दों को लंबा खींचता है और कभी कभार जो है वो अटकता भी है। तो उसी को जो है क्या बोलते हैं, हकलाना बोलते हैं। ये तो आप सिंपल सी चीज़ लिख सकते थे। बालकों में विशिष्ट शब्द भंडार से आप क्या समझते हैं? विशिष्ट शब्द भंडार का मतलब क्या हो गया कि जो है पाठ को समझने के लिए जो शब्द दिए जाते हैं, जो पाठ के पीछे या किताब के पीछे जो है बहुत सारे शब्द दिए जाते हैं जो बालकों को समझने के लिए दिए जाते हैं, तो उन शब्दों का भंडार जब कर लेता है तो उसी को विशिष्ट शब्द भंडार जो हम कहते हैं। अगला जो प्रश्न है इसकी बात कर लें तो शिक्षा में स्पर्धा के लाभ लिखिए। शिक्षा में अगर स्पर्धा करेंगे बच्चे तो उनके लाभ क्या है? तो बहुत सारे अनगिनत लाभ हैं। आप कुछ भी दो चार लाभ तो ऐसे ही बता सकते थे, फिर भी मैं आपको बताना चाहूँ कुछ लाभों को अगर हम सम्मिलित करना चाहें तो उसमें क्या हो जाएगा, शिक्षा में स्पर्धा के से क्या हो जाएगा, इनमें जो स्पर्धा करते हैं ना, तो स्पर्धा करने से मनोवैज्ञानिक संतुष्टि प्राप्त होती है, वस्तु की उप-, उपयोगिता का ज्ञान भी उनको प्राप्त होता है, ठीक है, आविष्कार और अनुसंधान करने का जो है कौशल विकसित होता है, उसके अलावा उनके ज्ञान में वृद्धि होती है, ठीक है, और जो है, म, आ, जो शिक्षा में स्पर्धा करते हैं ना वो अधिक मेहनत करने लग जाते हैं, ठीक है। और क्या लिख सकते हैं इसमें, और जो है उनमें उत्साह का संचार भी होता है। इसके लाभ हैं बहुत सारे, ठीक है, तो इनमें आप ये सारे लाभ लिख सकते हैं। और जो है उनकी अंतःक्रियाएं जो है वो गतिशील हो जाती हैं। बाल शोषण से क्या आप समझते हैं? तो बाल शोषण की डेफिनेशन अगर आप लिखें तो बाल का शोषण का मतलब क्या हो गया? तो भैया बाल शोषण का मतलब है जब बच्चों को मानसिक या शारीरिक रूप से प्रताड़ित किया जाता है, यानी कि उनको जो है क्या करते हैं, मानसिक या शारीरिक रूप से जो है हम उसका शोषण करते हैं, तो उसी को हम बाल शोषण कहते हैं, ठीक है। इसमें जो है आपके 18 वर्ष से कम आयु के सारे बच्चों को सम्मिलित किया जाता है। जो इनको 18 वर्ष से कम बच्चे हैं उनको एडल्ट यानी वयस्क नहीं माना जाता, इसलिए जो है वो बाल शोषण में ही आते हैं, ठीक है। जो है बच्चे क्या इसमें क्या फेस करते हैं, उनका या तो शारीरिक शोषण होगा या फिर उनका मानसिक शोषण होगा, ठीक है।
और उनको यहाँ पर भी बाल शोषण के दौरान जो है उनसे चोट भी, उनको चोट भी पहुंचाई जाती है और उनके शरीर के हिसाब से ज़्यादा या उनकी उम्र के हिसाब से ज़्यादा मेहनत वाले कार्य करवाए जाते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे बाल शोषण में आ जाते हैं। बालक के शारीरिक गायात्मक विकास में खेलों की क्या भूमिका है भाई? खेल तो जो है सार्वभौमिक विकास करते हैं, संयोग की भावना उत्पन्न करते हैं, शारीरिक विकास करते हैं, मानसिक मानसिक विकास को प्रोत्साहित करते हैं। बहुत सारे हैं, इतने सारे हैं कि आप जितना लिखना चाहो लिख सकते हो, ठीक है ना। इसमें तो भूमिका बतानी थी आपको। स्थूल गति कौशल की विशेषताएं क्या है? तो इसमें अभी अभी हमने बात कर ली स्थूल गति का कौशल क्या होता है, बस वही विशेषताएं हो जाएंगी। स्थूल गति में क्या होता है तो मैंने आपको बताया था, स्टार्टिंग में ही बताया था आपको, जो स्थूल गति होती है उसमें क्या होता है, मैंने आपको स्टार्टिंग में जब आपने पहला ही देखा होगा ना, जब मैंने आपको बताया था क्वेश्चन को, तो उसमें क्या होता है, बच्चा जो है रेंगना, दौड़ना और कूदना सीख जाता है, ठीक है। ये जो स्थूल गति कौशल है, जो इसका विकास जो है छः से बारह महीने के आयु तक हो जाता है। शिशुओं में देखने का जो है इसको आप इसके लक्षण देख सकते हैं, जिसमें शिशु रेंगने और खड़े होकर चलने में जो है सक्षम होने की प्रयास करता है, ठीक है। वो अपने पैरों, टांगों और अपने पूरे शरीर का जो है एक साथ में ताल बैठ ताल तालमेल बैठाना शुरू कर देता है। ये सारी क्या सारी विशेषताएं हैं। समाजीकरण की विशेषताएं क्या है? तो समाजीकरण की बहुत सारी विशेषताएं, इसका तो मैंने सारा वीडियो बना के दिया था। यहाँ पे पूछा गया दुर्खिम का समाजीकरण सिद्धांत क्या है, ये थोड़ा सा क्वेश्चन आपका अलग आ गया है। बालक के समाजीकरण में खेलों की भूमिका, भैया बालक के समाजीकरण में तो खेलों की बहुत सारी भूमिका है, ठीक है। सामूहिक सामाजिक अपने सामूहिक अपनेपन का जो है विश्वास या भावना पैदा होती है, ठीक है। मनोवैज्ञानिक रूप से जो है बच्चे जो है वो क्या होते हैं, एक दूसरे के प्रति जो है भावनात्मक और मनोवैज्ञानिक रूप से जुड़ते हैं, ठीक है। उनके अंदर चारित्रिक विकास होता है, ठीक है। और उसके अलावा बहुत सारे विकास है, नैतिक विकास जो है दिखाई देता है, तो सारे के सारे समाजीकरण में ही आ जाएंगे। और स्वस्थ स्पर्धा के संदर्भ में शिक्षक की भूमिका क्या है, स्वास्थ्य जो भी हमारा स्वास्थ्य होता है, ठीक है, तो वो हेल्दी और कॉम्पिटिशन्स के लिए जो है अगर शिक्षक की कोई भूमिका है तो क्या हो सकता है। आप जैसे शिक्षक हैं तो आप जो है हेल्दी कंपटीशन कराएंगे तो उसका मतलब क्या होगा आपका रोल, बस इतना बताना था इसमें। किशोर अपराध की विशेषताएं लिखिए, ये क्वेश्चन हमने कर लिया था। वैश्वीकरण तो आपको जानते हो, बहुत जनरल सा क्वेश्चन हमेशा पूछता रहता है। समावेशी शिक्षा की प्रविधियों का वर्णन कर देना भाई, जो भी आपके मेथड्स हैं, ठीक है, जो आपके समावेशी समावेशी शिक्षा में जो मेथड्स की बात हुई है उसी का वर्णन पूछा है। तो समावेशी शिक्षा के सारे उद्देश्य, उसमें कौन कौन से मेथड्स हैं वो बता दिए गए हैं। विशिष्ट बालकों की विशेषताएं हमेशा कभी पूछता है, विशिष्ट बालकों की विशेषताओं लिखे या विशिष्ट बालकों के लिए शिक्षा हेतु क्या उपाय हैं, तो हमने विशिष्ट बालकों की विशेषताओं को डिस्कस किया था, याद होगा आपको अच्छी तरीके से। इसके बाद जो है शारीरिक गायात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कौन से कारक है इसको बता देते। अथवा में है बालक के शारीरिक गायात्मक विकास में शिक्षक की क्या भूमिका होती है, हमेशा ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया हुआ है। छात्र जो है वार्तालाप के प्रमुख तत्वों का वर्णन कीजिए, छात्र वार्तालाप की बात कर रहा है, ठीक है। इसके बाद जो है नेक्स्ट है संवेगों के कार्यों का वर्णन कीजिए। संयोग को हम संवेग को हमने डिस्कस कर लिया था लास्ट वीडियो में। इसके बाद जो है आपका यहाँ पे बाल श्रमिक बनने से रोकने के क्या उपाय करेंगे, तो बहुत सारे उपाय करेंगे, ठीक है ना। और उसके अलावा जो है वैश्वीकरण की आवश्यकता क्या है, वैश्वीकरण जो है एक दूसरे को क्या करता है, आपसी सहयोग की भावना डेवलप करता है और राष्ट्रों को जो है एक साथ मिलने का जो है अवसर प्रदान करता है, ठीक है।
और अपने अपने व्यापार को बढ़ाने का जो है अवसर प्रदान होता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो वैश्वीकरण के द्वारा जो संभव हो पाई हैं। पहले जो है ये वैश्वीकरण था लेकिन बहुत ही कम था। स्वाभाविक अवलोकन में आवश्यक बातें जो है क्या हो सकती हैं वो समझाना है, अथवा मैं आपको सभी में ऑप्शंस दिए गए हैं। विकासात्मक सिद्धांतों का की विशेषताओं का वर्णन कीजिए, तो इसमें से कोई भी वर्णन आप कर सकते हैं। बालकों के सामाजिक विकास में परिवार की भूमिका या शिक्षक की भूमिका या वातावरण की भूमिका पूछता था, जिसको मैंने आपको ऑलरेडी करवा दिया है। दंड के प्रयोजन और सिद्धांतों का वर्णन कीजिए, दंड के ऊपर अलग से स्पेशल क्वेश्चन बना दिया इस बार। और रूढ़िवादिता की क्या विशेषताएं हो सकती हैं और सामाजिकरण में सांस्कृतिक भिन्नताओं को समझा सकते हैं, तो दोनों में से कोई एक क्वेश्चन करना था। तो इस तरह का अच्छा पेपर रहा है ये, जिसमें आपके बेसिक नॉलेज को ज़्यादा परखा गया है और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन पेपर ये बनाया गया है। तो मैं आशा करता हूँ कि ये पेपर सभी का बेहतरीन हुआ होगा और सभी ने 28 नंबर तो आराम से प्राप्त कर लिए होंगे, जिनको पास होने के लिए अनिवार्य था, ठीक है। तो 28 नंबर तो आपको लाने ही थे और हर विषय को अच्छे तरीके से पढ़े ताकि आपका जो है अच्छा पेपर होता रहे। तो इस वीडियो को देखने का लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपने आंसर्स को जरूर मैच कर लिए जो आपने क्वेश्चंस किए हैं। Thank you very much once again.